Hello friends, welcome back to my YouTube channel future tech. और आज हम कंपैरिजन करेंगे CORSAIR के दो सीपीयू कूलर्स की, और जिनमें से एक है CORSAIR का C P U cooler H eighty i version two और दूसरा है H hundred i R G B pro. अब दोनों में क्या डिफरेंसेज है, वो क्या चीज़ें हैं अलग अलग इनकी, वो हम बात करेंगे आगे। और दोनों की जो प्राइस है वो लगभग इक्वल सी प्राइस है, दस हज़ार रुपये के आसपास। उसके अलावा दोनों में जो फैन की सपोर्टिंग है वो है बिल्कुल अलग। एच हंड्रेड आई है उसके अंदर फैन हम मैक्सिमम लगा सकते हैं दो दो सामने और दो पीछे, यानी कि दो सौ चालीस एम एम का रेडिएटर मिलता है। और जो एच हंड्रेड आई है उसके अंदर हमें रेडिएटर मिलता है एक सौ बीस एम एम का, इसमें हम मैक्सिमम दो फैन लगा सकते हैं, एक आगे और एक पीछे। बाकी सारी डिटेल्स है वो वीडियो में आप आगे देखिए और प्रोडक्ट को देखिए, दोनों में कितना डिफरेंस है, क्या आप, आपके पीसी के लिए कौन सा जो कूलर है वो सही रहेगा, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताता हूँ। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को साथ ही साथ लाइक जरूर कर लीजिए।
तो ये वाला है, ये है H eighty i version two और ये है एच हंड्रेड आई। तो दोनों में जो डिफरेंस है उसकी मैं बात करूं तो इसमें जो पाइप्स हैं वो काफ़ी सॉलिड दी गई हैं बजाय इसकी पाइप के। और आप देख सकते हो पाइप्स हैं इसकी काफ़ी मोटी हैं, जस्ट डबल हैं। और इसका जो रेडिएटर है वो भी काफ़ी हैवी है बजाय इसके। तो इसका रेडिएटर है वो भी इसका हाफ है। वज़न की बात करूँ तो दोनों में वज़न है वो भी इक्वल है। और कुछ पावर सॉकेट में कुछ चेंजेस हैं उनकी अगर मैं बात करूं तो इसमें हमें एक्स्ट्रा साटा पावर मिल जाता है, आर जी बी नोड के लिए मिल जाता है और ए आई ओ पंप के लिए मिल जाता है। इसमें हमें साटा पावर वाला है वो नहीं मिलता है। अगर ए आई ओ पंप के पावर की बात करें तो इसमें हमें ये वाला U S B type B का जो पोर्ट है वो मिलता है और इसके अंदर है वो मिलता है हमें माइक्रो यू एस बी का पोर्ट। तो एच हंड्रेड आई है वो कुछ मायनों में ठीक है, कुछ मायनों में ठीक नहीं है। अगर आपको दो सौ चालीस एम एम वाला फ़ैन लगाने, दो फ़ैन लगाने एक सौ बीस एम एम एक सौ बीस एम एम के, तो ये वाला ठीक है। और अगर आपको एक ही फ़ैन लगाना है तो फिर H eighty i version two ठीक है। दोनों का वेट है वो बराबर है, प्राइस है वो भी बराबर है, लगभग दस हज़ार चार सौ पाँच सौ रुपये के आसपास इनकी प्राइस है। तो बस यही था इनका मेजर डिफरेंस। और बाकी दोनों में लिक्विड है, लिक्विड आप सुन सकते हो बज रहा है, और आप इसमें भी सुन सकते हो। तो लिक्विड है वो दोनों में इक्वल है और हम आराम से इसको सुन सकते हैं। तो इनका यही था कि मोटा मोटा डिफरेंस, और इनमें से जो भी एक मुझे सूट करेगा वो लगाऊंगा मैं मेरे अपने पीसी में। और जल्दी ही मेरा ये बिल्ड पीसी का वीडियो है वो भी मैं आपके सामने लेके आऊँगा। तो वीडियो देखने के लिए thank you. Channel को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना।